थी जो NSE ने ट्रेडिंग बंद करने वाली चीज़ें हमें बताई थी, उससे काफ़ी लोग टेंशन में आए थे। पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वो पॉजिटिव न्यूज़ है। अब आप कहोगे सर ये पॉजिटिव न्यूज़ कैसे हो गई? लोगों ने कहा अंदरूनी मामला है, और मैंने कहा था कि भैया अगर अंदरूनी मामला है तो उस अंदरूनी मामले को हमें नहीं समझना है। टिकने आए हो या खुद को बिकवाने आए हो, ये आपके ऊपर है। काफ़ी यूट्यूबर ऐसे ऐसे शेयरों की वीडियो बनाते हैं जहां से उनको फ़ायदा है और आपको लेकर वहां पर आप लग जाए कि कौन सी कंपनी आपको फंसा रही है।
अगर आपको ये पता फंस जाते हो।
भैया आपकी बल्ले बल्ले होने वाली है। यहाँ पर इतने सारे शेयर हैं, याद रखना सर, मैंने जितने भी शेयरों के ऊपर वीडियो बनाई है उनको आप सिर्फ पकड़कर बैठ ही जाते ना और टारगेट में ना उलझते, आज अच्छे खासे मुकाम तक जा सकते थे। मेरी कोई भी वीडियो में ये देखा कि इसका ये टारगेट होगा, भैया असल में टारगेट कुछ नहीं होते। आपको एक बात ध्यान दिला दूं, क्या जब शेयर, नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है Sarthak Bazar Se. आज बात करेंगे हिंदुस्तान मोटर्स की, बात करेंगे सर Vodafone Idea की, बात करेंगे BCG की और बात करेंगे ONGC की, थोड़ी सी करेंगे रतन पावर इंडिया के बारे में बात। इन सब की बात करने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं सर, व्यू के बिना कुछ भी काम नहीं होगा और व्यू को जानकर अगर आप टिके रहे तो आप एक अच्छे मुकाम तक जा सकते हैं। कभी आपने मेरी कोई भी वीडियो में ये देखा कि इसका ये टारगेट होगा? भैया असल में टारगेट कुछ नहीं होते। आपको एक बात ध्यान दिला दूं, क्या जब शेयर गिरने में आता है तो किसी को पता है क्या वो कितना गिर सकता है? या जब शेयर उठने में आता है किसी को पता है कि वो कितना ऊपर तक जा सकता है? याद रखना सर, मैंने जितने भी शेयरों के ऊपर वीडियो बनाई है उनको आप सिर्फ पकड़कर बैठ ही जाते ना और टारगेट में ना उलझते, आज अच्छे खासे मुकाम तक जा सकते थे। काफ़ी पुराने पुराने लोग जो हैं बार बार वही गलतियां दोहराते हैं जो वो पहले कर चुके हैं। भैया अभी हम नए हैं, मुझे मत पकड़ लेना, क्योंकि मैंने तो अभी सही तरीके से ढाई साल के अंदर जो चीज़ें की हैं वो मुझे लाभदायक हो रही हैं। मैं तो उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जो दस दस साल पंद्रह पंद्रह साल से कंपनी के व्यू को ना जानकर सिर्फ टारगेट में उलझ रहे हैं।
मैं आपको एक चीज़ दिला दूं सर याद, कोल इंडिया, जेके टायर और मेरा एक शेयर है Titagarh. रेलवे के शेयरों के अंदर जब भरमार आ रही थी तो Titagarh एक ऐसा शेयर था जिसने मुझे अलग रणनीतियों के साथ मालगाड़ियाँ जिस तरह से बनाता है, फिर ये जो के पहिए, ट्रेन के पहिए के लिए संयुक्त में एक मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करके और फिर उसे निर्यात करने की चीज़ों के साथ देख रहा था। वो सारी चीज़ मैंने आपको Titagarh के बारे में बताई, चाहे वो भेल के साथ वंदे भारत ट्रेन के लिए ज्वाइंट वेंचर के लिए साथ काम करना हो। उस वक्त शेयर 500 से भी नीचे था। आज शेयर ने बारह बारह सौ पैंतीस रुपये टच करके दिखा दिए। क्या जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा था आपको या मुझे यकीन था कि क्या शेयर कोई 1200 तक भी जा सकता है इत-, इतने कम समय में? भैया Titagarh अचानक से 1200 में जाने वाला शेयर नहीं है। और आपको ये भी पता है कि जब भी मैं किसी शेयर को ऊपर ये बोलता हूँ कि भैया जल्दबाजी में फंसना मत, पर मैंने Titagarh में ये चीज़ें कभी नहीं बोली होंगी, ना भेल में बोली होंगी, ना अन्य कोल इंडिया शेयर में बोली होंगी। पर जिस कंपनी के मुझे अलग वजूद नज़र आते हैं वहाँ पर मैं आपको आगाह कर देता हूँ। तो Titagarh जब 1235 पर पहुँचा, आपको क्या उस वक्त जब मैं इसकी वीडियो, कई वीडियो बना चुका हूँ और सारी की सारी फंडामेंटल अंदरूनी तरीके से थी, कोई भी टारगेट में वीडियो नहीं थी। तो आज से प्रण ले लो भैया, जो भी कंपनी को आप देखते हो काम की वजूद के साथ देखना शुरू कर दो। और अगर आपको ये पता लग जाए कि कौन सी कंपनी आपको फंसा रही है, भैया आपकी बल्ले बल्ले होने वाली है। यहाँ पर इतने सारे शेयर हैं, पर हमारी जो नज़र फंसने वाले शेयरों पे जाती है वो तब जाती है जब वो शेयर भागते हैं। और आपके माइंड में अगर ये बात आ जाए भैया ये मुझे फंसा रहा है, तो आप कभी भी उस शेयर की तरफ नहीं जाओगे, चाहे वो कितना ही उछाल करके दिखा रहा हो। समझो यहाँ पर टिकने आए हो या खुद को बिकवाने आए हो, ये आपके ऊपर है। काफ़ी यूट्यूबर ऐसे ऐसे शेयरों की वीडियो बनाते हैं जहाँ से उनको फ़ायदा है और आपको लेकर वहाँ पर आप फंस जाते हो। इसलिए गुमराह होने वाली चीज़ों के साथ, अ, बिल्कुल भी आगे मत जाना। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, तो Titagarh को मैं आज बधाई देना चाह रहा हूं। हमने टारगेट पर व्यू नहीं रखा था। एक मैंने शेयर बताया था आपको KEC इंटरनेशनल, कम से कम उस वक्त 8 से 9 वीडियो बनाई थी। और लोग कहते हैं सर आप छोटे वीडियो के ऊपर वीडियो बनाते हो, छोटे शेयरों के ऊपर काफ़ी लोग आते हैं दौड़कर, आप मेरी वीडियो को बड़े-बड़े शेयरों में देखना शुरू कर दो सर।
छोटे शेयर की वीडियो इसलिए बनाता हूँ, काफ़ी लोग छोटे शेयर में फंसे होते हैं। अगर आप मेरी बड़ी बड़ी शेयरों की वीडियो की वीडियो देखो तो मैं डेली बना दूँ आपके लिए, पर वो देखता ही नहीं कोई, क्योंकि सबको इंटरेस्ट ही छोटे शेयरों में। पर छोटे शेयरों को मैं इस तरीके से बताता हूँ कि हमें वहाँ पर बचना है। और काफ़ी 70 से 80% लोग मुझे जो कमेंट करते हैं, कहते हैं सर हम पहले पैनी में थे, अब अब सही हो गए हैं, क्योंकि बड़े ही शेयर हमें कमा कर दे रहे हैं। एक शेयर था हमारा के ए सी इंटरनेशनल शेयर था, और बीच में मैंने इसके बारे में आपको बताया भी था अभी हाल ही में। भैया ये बहुत वजूदों के साथ शेयर था, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ों में ये वर्क करता है, देशों के लिए ये वर्क भी करता है। जब ट्रेन की टक्कर हुई थी ना, अभी जब तीन ट्रेन की टक्कर हुई थी, शायद कहीं हुई थी ये भी, तब इसको एक ऑर्डर मिला था जहाँ पहले ही पता लग जाएगा भैया कुछ चीज़ें हो रही हैं, तो वहाँ से मैंने इसके वजूद पकड़े थे। आज शेयर 805 रुपये का हाई लगा कर गया और कई लोगों ने उस टाइम इस शेयर को लिया था और मेरे एक सब्सक्राइबर ने भी लिया था और वो कह रहे थे सर ये तो गिर रहा है। मैंने कहा भैया हमने काम देख लिए हैं और आज काम का नतीजा 805 रुपये में शेयर है। क्या यहाँ हमने टारगेट बताए थे? इसलिए कह रहा हूँ अगर आपको अपने घर के हर एक सदस्य को अच्छा करना है, पहले हमें खुद अच्छा होना पड़ेगा, तब जाकर हम कहेंगे सर ये शेयर मार्केट कर लो। आज अधिकतर मेरे से काफ़ी लोग मिलने आते हैं, रिश्तेदार भी मिलने आते हैं, और अब वो मेरे द्वारा कई अकाउंट खुलवा रहे हैं। क्यों खुलवा रहे हैं? क्योंकि उनको यकीन हो गया है कि भैया अगर फंसने वाली चीज़ों के साथ जाएंगे तो फंसा जाएगा, बचने वाली चीज़ों के साथ जाएंगे तो बचा जाएगा। इसी तरीके से एक शेयर है हिंदुस्तान मोटर्स, और उस वक्त मैं इसकी रणनीति आपको बता रहा था जब शेयर अपर सर्किट लगा रहा था। अट्ठारह रुपये से शेयर कम ही दिनों में 48 को टच कर गया और काफ़ी लोगों ने कहा अंदरूनी मामला है, और मैंने कहा था कि भैया अगर अंदरूनी मामला है तो उस अंदरूनी मामले को हमें नहीं समझना है। हमने एक चीज़ की कसम खाई और आप भी खा लो, जिस कंपनी की सेल्स बढ़ रही हो, अच्छी कर रही हो, चाहे वो लॉस कर रहा हो, हाँ उसमें हम टिक सकते हैं, पर उस कंपनी में बिल्कुल भी नहीं टिक सकते जो मार्च 2021 से जीरो सेल कर रहा हो और दिसंबर 2023 जो ये गया उसमें 1 करोड़ की कंपनी ने सेल्स की हो और उसके बावजूद भी 11 करोड़ का प्रॉफिट आया हो। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपकी फैक्ट्री है, आपने फैक्ट्री खोली, आपने दुकान खोली, आपने कुछ भी चीज़ें की, उसमें आप ऐसे व्यक्ति को काम पर रखोगे जो सिर्फ पैसा ले रहा हो, तनख्वाह ले रहा हो और काम एक भी नहीं कर रहा हो, रखोगे आप? जब आप अपनी दुकान पर उस व्यक्ति को नहीं रख सकते जो सिर्फ पैसा ले रहा हो और काम कुछ भी नहीं कर रहा हो, तो फिर वैसे शेयर पर क्यों पैसा लगाते हो जिसकी सेल्स जीरो हो और सिर्फ होप पे चल रहा हो?
भाई होप तो लड़का भी दिखा देगा, भैया मैं कल से काम कर दूंगा, वो कर दूंगा, ये कर दूंगा, और उससे पहले जो लड़के काम कर रहे होंगे उन चीज़ों को समझो। तो 1 करोड़ दिसंबर 2023 में इस कंपनी ने सेल्स की थी और 11 करोड़ का प्रॉफिट किया था, और वो 11 करोड़ का प्रॉफिट अदर इनकम से आया था। जब ऑपरेटिंग एक्टिविटी से कुछ चीज़ें नहीं होंगी तो आप कैसे मान लोगे कि कंपनी, चाहे वो अच्छे ग्रुप की, अच्छे ग्रुप की कंपनी है ये, और कंपनी की प्लानिंग ईवी में उतरने की है, और यही चीज़ अंदरूनी तौर पर सबको लग रही है। भैया कितने दिग्गज दिग्गज टाटा मोटर जैसे जो कंपनियां हैं, टाटा मोटर सर बताऊं आपको, टीसीएस को पीछे कर दिया उसने प्रॉफिट में, ये ध्यान रखना मेरी बात। तो टाटा मोटर्स जो इतना अपना पंख फैलाकर बैठा है, अभी बीच में मैंने वीडियो बनाई थी इसके ऊपर, और जो कंपनी पहले बहुत अच्छी थी अब वो आएगी तो क्या उसको 2-4 महीनों में वजूद मिल जाएंगे, और वो भी शेयर प्राइस में? भैया पहले अंदरूनी चीज़ें वो सही करेगा, तो उन चीज़ों को आपको समझना है। इसलिए मैं तब ये वीडियो बनाई थी समझाने वाली, जब ये अपर सर्किट लगा रहा था, बनाई थी मैंने मैंने भाई थोड़ा सा संभल कर रहना है। अभी मैंने बीच में वारी रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर वीडियो बना दी, काफ़ी लोग नाराज़ हो गए, नहीं सर ये तो 10-12 हज़ार रुपये में जाएगा। भैया देखो कहीं भी जाए, हमारे सामने बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, हम उसे पकड़ेंगे, समझने वाली बात है। तो हिंदुस्तान मोटर अच्छे अच्छी क्वालिटी का शेयर नहीं कह सकता, अच्छे ग्रुप का शेयर कह सकता हूँ, पर मैं इसकी सेल्स देखूंगा भैया। और अगर इसने काम स्टार्ट भी कर दिया तो तब भी वो उज्ज्वलता नहीं आ सकती इसके अंदर, कम से कम 2, 4, 5 साल लग जाएंगे उस चीज़ को करने में, बनाने में, उतारने में, लॉन्च करने में, ख़रीदने में, कई चीज़ें लग जाएंगी। तब वो कम से कम 5 से 10 साल इसके अंदर व्यू बनाकर चलो, तब जब ये कंपनी अगर सच में वो काम करेगी। तो फिलहाल तो भैया सेल से आप समझ जाइए, अभी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तब इस चीज़ को हम देख कर चलेंगे कि हाँ भैया कुछ अच्छा करेगा नहीं करेगा। रतन पावर सर फिर अपर सर्किट लगा रहे, देखो सर रतन पावर के ऊपर मैंने पहले वीडियो बना दी थी, अच्छा खासा इनके पास जो थर्मल पावर की मेगावाट की जो इनके पास ऊर्जा है, और दूसरा ये एनसीएलटी से बाहर निकलेगा, ये सारी की सारी चीज़ें तो मैं तो बता ही रहा था आपको, संजीव भसीन जी ने भी बताई है। बड़े बड़े इन्वेस्टर इसके अंदर अपनी होल्डिंग को बनाकर बैठे हैं। कंपनी अभी भी अच्छा खासा लॉस कर रही है और 800 करोड़ करीब की ये सेल्स कर रही है, वो भी सही है। कंपनी को कोटक महिंद्रा बैंक ने, समझते जाओ पॉइंट को, दोबारा बता रहा हूँ, इतना ज़्यादा लोन किस तरीके से दे दिया था आप ये समझो, 1100 करोड़ रुपए करीब का लोन दिया था। भैया कुछ वजूद तो होंगे, फिर भी कंपनी एनसीएलटी के पास है, उससे बाहर निकलेगी। संजीव भसीन जी को अच्छा लग रहा है, सिर्फ ये क्वार्टर फोर के इंतजार में और संजीव भसीन जी के वाक्यों में यानी कि स्टेटमेंट पर चल रहा है। तो ऐसे शेयरों से जब तक कि आप क्वार्टर फोर ना देखो, थोड़ा सा संभल के रहना है भैया, समझ में बात रखनी पड़ेगी, क्योंकि भाई कम से कम लॉस भी कर रही कंपनी, ये आपको समझना है। तो इतना से आपको ये बताना था। ये पॉइंट देखो सर, कंपनी को समझने के लिए पॉइंट पकड़ो, और जब तक कि आपके पास पॉइंट ही नहीं होंगे, जब तक कि आपके पास व्यू नहीं होंगे, शेयर मार्केट में दूसरों के टारगेट में वर्क करके मिलेगा क्या, मुझे आप ये बता दो। अभी पाँच दिन जब मार्केट गिरी, वही ग्रुप वाले जो रोज टारगेट देते थे, ये हो गया वो हो गया, सब विलुप्त हो गए, गैप ही हो गए वो तो। और अब जब मार्केट में थोड़ी सी रौनकें बाहर आ रही हैं तब वो आ रहे हैं। और मैं आपके लिए व्यू क्या पकड़ रहा हूँ, अभी कल मैंने आपको बताया था कि जब मोदी जी इतने आश्वस्त हैं कि भैया जो तेरह से पंद्रह तारीख को जून को जो इटली में जी सेवन की बैठक होगी उसके अंदर वो आमंत्रित कह रहे कि हम मैं वहाँ जाऊँगा, वो इतनी बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं। और चार जून को जब रिजल्ट आने वाला है, भैया उन चीज़ों को मैं आपको समझा रहा हूँ, चीज़ों को समझो। फिर विदेश मंत्री हो गए, वित्त मंत्री हो गए, गृह मंत्री हो गए, तीनों ने पॉजिटिव संकेत दिए और वो चुनाव के साथ साथ शेयर मार्केट के दिए हैं उन्होंने। तो ताल्लुक है कि नहीं है चुनाव का कुछ परिणाम कुछ भी आए, सिचुएशंस क्या चल रही है वो आपको ज़्यादा समझ में आनी चाहिए। तो उन चीज़ों को भी समझो जो हमें आगे जाकर बिल्डअप करेगी। तो रतन पावर सिर्फ हमारे संजीव भसीन जी और क्वार्टर फोर के इंतज़ारों से भाग रहा है, उसको आपको देखना पड़ेगा। भैया अभी भी समझ जाओ व्यू को, व्यू को जो समझेगा वो अपने पैसे को सेव करेगा, और जो व्यू को समझकर वर्क करेगा, सर मैं बता दूं वो कभी भी धोखा नहीं खा सकता। क्योंकि अगर वो एक कंपनी के शेयर में फंस गया, यानी कि एक कंपनी उसकी दस कंपनियों में से एक कंपनी ख़राब निकल गई और वो उसने अलग अलग कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर रखा तो वो बच जाएगा, पर एक ही कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके बैठा वो डूब गई। तो उन चीज़ों से मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ थोड़ा सा हमें अलग तरीके से वर्क करने पड़ते हैं मार्केट में, तो उस वजह से हमें वर्क करने पड़ते हैं। तो रतन पावर का हम आगे देखेंगे भैया, इसका क्वार्टर फोर और चीज़ों के साथ, है ना। वैसे फंडामेंटल कंपनी मजबूत मुझे जेपी पावर लगती है, इसलिए मैं आपको चीज़ें समझा रहा हूँ। ये अभी संजीव भसीन जी की चीज़ों के साथ भाग रहे हैं। देखो सर, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, जल्दी बना रहा हूँ, अभी तक के मुझे Vodafone Idea का रिजल्ट देखने को नहीं मिला है, शायद अभी नहीं आया या बाद में आ सकता है, कभी भी आ सकता है। उसके ऊपर फिर मैं कल या परसों में वीडियो बनाऊंगा। लेकिन दो पॉजिटिव संकेत आ रहे हैं, उन पॉजिटिव संकेतों को समझेंगे। एक बार मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि पहले मकसद नहीं था Vodafone Idea के शेयरों को लेने का, पर अब है। जब पहले बिना मकसद के अट्ठारह को टच कर चुका है शेयर, तो अब मकसद है कंपनी के पास पैसा है, और वो अट्ठारह हज़ार करोड़ जो सबसे बड़ा एफपीओ था अभी सूचीबद्ध कंपनी के लिए किसी के, तो उसमें Vodafone Idea नंबर बना रहा है। और इस एफपीओ की नज़र सिटी के साथ साथ यहाँ के ब्रोकरेज फर्म और बड़े बड़े निवेशकों के अंदर इतनी ज़्यादा जाग गई कि कम से कम छः से सात गुना जो इसका एफपीओ हो गया था, मतलब इतना आवेदन आ गए थे। यानी कंपनी के अंदर दिलचस्पी लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ती जा रही है। कुछ पॉइंटों में काम करेंगे, उस पॉइंट को आपको पकड़ना है। रिजल्ट इसका अभी आए बाद में आए, वहाँ से उम्मीद रखो उस रिजल्ट से इस कंपनी को थोड़ा सहारा मिल सकता है, ज़्यादा नहीं मिल सकता। ज़्यादा तो तभी मिलेगा जब ये फोर जी का विस्तार करेंगे और फाइव जी लाएंगे। पॉइंट पकड़ते जाना। जितनी जल्दी ये फोर जी के विस्तार के साथ साथ फाइव जी लॉन्च कर दिया कुछ सर्कलों में, इसके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। दूसरा, इंडस टावर भी उत्साहित है Vodafone Idea के एफपीओ से। सिटी जो एक उसने अच्छे टारगेट दिए थे वो भी एफपीओ से प्रेरित हो रहा है। Vodafone Idea के सीईओ जो है उन्होंने वो भी प्रेरित हो रहे हैं, वो भी बहुत खुश हो रहे हैं, उन्होंने भी धन्यवाद वाला मेल भेजा है कस्टमरों को। और उसके बाद एक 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 चीज़ देखने को मिली है, जो घरेलू ब्रोकरेज फर्म है कोटक इक्विटीज, उसने Vodafone Idea के लक्ष्य तेईस रुपये तक के देख लिए हैं, पर हाई रिस्क और हाई रिवॉर्ड के द्वारा, यानी कि उच्चतम खतरा और उच्चतम उपहार के द्वारा कुछ ऐसी चीज़ें देख ली है कोटक ने जो वो आपको बता रहा है। भैया तेईस के उन्होंने लक्ष्य देख लिए, लेकिन सेल रेटिंग बना के रख रखी है उन्होंने। तो एक ये थोड़ा सा निगेटिव हो गया कि सेल की रेटिंग के साथ साथ उन्होंने जल्दबाजी में ऊपर और जल्दबाजी में नीचे वाले शेयर की उपाधि दे दी और तेईस रुपये के लक्ष्य के साथ दे दिए हैं। वो सारी चीज़ें तब आपको देखने को मिल सकती है जब आगे जाकर जल्दी जल्दी से फोर जी फाइव जी की चीज़ें हमें देखने को मिले। एक बहुत इंपॉर्टेंट इसके अंदर स्टेटमेंट है और वो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट मुझे बहुत ज़्यादा लगा, वो मुझे कोटक से भी ज़्यादा स्टेटमेंट लगा है और कौन उसे समझ रहा है मैं आपको वो बताने वाला हूँ, उस चीज़ को समझो। जब कोई दिग्गज कंपनियां पहले से ही मैदान में हो, जो आपको पता ही है एयरटेल और जियो हो, और वहाँ पर Vodafone Idea तंगी से जूझ रहा हो, पैसों से जूझ रहा हो, पैसों के लिए वो वर्क कर रहा हो और वो उसने करके दिखा दिया और वो आगे बढ़कर अपने चीज़ों के साथ जाएगा। पर इसके आने से दोनों को टेंशन तो होनी चाहिए क्योंकि ये तीसरा तैयार हो रहा है। लेकिन एक बहुत पॉजिटिव संकेत आए हैं, कल की एक न्यूज़ है, आज मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने सोचा अगर वीडियो में ही बताऊँगा। भैया एयरटेल, भारतीय एयरटेल के एमडी ने Vodafone Idea को बधाई दी है कि उसने एफपीओ के माध्यम से अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए जुटाए, यानी कि पैसों के लिए उन्होंने बधाई दे दी है। और उन्होंने ये कहा है कि अगर तीनों खिलाड़ी मौजूदा स्थिति में अच्छे हो जाएं तो भारत के लोगों को अच्छी सेवा प्रदान कर सकते हैं और तीन खिलाड़ी का भारत में होना एक अच्छी दिशा दिखा रहा है, ये एमडी ने बोला है और वो इसके प्रतिस्पर्धा है। भैया बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है और यहाँ से ऐसा लग रहा है कि भैया Vodafone Idea मैदान में आएगा, क्योंकि ये मेरी वर्ल्डिंग नहीं है भैया, ये साइकोलॉजी वाली चीज़ होती है, ये टारगेट से भी अच्छी चीज़ है। कौन इसको समझ रहा है? मैं तभी टारगेट की चीज़ें में उलझता हूँ, मैं उलझता हूँ वजूदों के माध्यम से। और जब वो वाक्य ऐसा कोई व्यक्ति बोल रहा है जो पहले से उनकी कंपनी काम कर रही है, तो ये प्रतिस्पर्धा दे रहा है, लेकिन वो तब भी खुश है। भैया बहुत पॉजिटिव संकेत है।
BCG की कल की जो न्यूज़ थी, जो NSE ने ट्रेडिंग बंद करने वाली चीज़ें हमें बताई थी, उससे काफ़ी लोग टेंशन में आए थे। पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वो पॉजिटिव न्यूज़ है। अब आप कहोगे सर ये पॉजिटिव न्यूज़ कैसे हो गई? जो कल न्यूज़ आई थी, कल वैसे मैंने आपको हिंट्स दे दिए थे पर आप वो समझे नहीं। जब अभी तक के BCG क्वार्टर टू, क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर आने वाला है, उसके बिना ही उसका शेयर ट्रेड कर रहा है, तो उसमें उछाल और गिरावट से भैया हमें मिलने वाला कुछ नहीं था। ये आप ध्यान रखना मेरी बात। अब जब NSE का डंडा हुआ, बात समझना, ये बहुत जल्दी स्टेटमेंट आ गया BCG का, ये पॉजिटिव संकेत है, पर जब तक के वो अपने रिजल्ट को प्रस्तुत नहीं कर सकता। कल की न्यूज़ थोड़ा सा और समझेंगे। NSE ने ये कहा है कि भैया हम आपकी ट्रेडिंग 14 जून के बाद से बंद कर देंगे, और अगर आप 14 जून के बाद 15 दिन तक के ये अपनी चीज़ें नहीं करते, अनुपालन नहीं करते, तो फिर 6 महीने के अंदर हर मंडे का ये दिखा करेगा। यहाँ से लोग काफ़ी खफा हो गए, नाराज़ हो गए, होना भी था क्योंकि ये है तो बैड न्यूज़, लेकिन ये नियमों के तहत न्यूज़ है ये, और ये होना बहुत संभव था। कल भी मैंने आपको ये समझाया था। देखो सर, सेबी के कुछ रूल है, उस रूल के माध्यम से ही कंपनी जब अपना रिजल्ट प्रस्तुत करती है तो उसको हम देखते हैं, उसको भांपते हैं, चाहे क्वार्टर फोर हो, क्वार्टर टू हो, क्वार्टर थ्री हो, उसके बाद ही अपनी निवेश की स्थितियां बताएंगे। जब कंपनी अपनी बैलेंस शीट को प्रस्तुत नहीं कर रही है तो आप फिर किस चीज़ में ट्रेड कर रहे हो, ये मुझे बताओ। यहाँ पर अगर NSE सख्त ना होता तो भैया आज ये BCG जो कह रहा है ना कि वो कॉन्फिडेंस से कह रहा है कि 11 जून तक के दो क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री का रिजल्ट प्रस्तुत कर देंगे, उम्मीद है उन्हें 11 जून तक के कर देंगे। ये तब हुआ जब NSE सख्त हुआ है। भैया ये पॉजिटिव न्यूज़ थी, समझो मेरी बात को। अगर ये चीज़ ना होती तो क्या होता, ऐसी शेयर डोलता रहता ऊपर नीचे ऊपर नीचे। अब एक मकसद तो मिल गया ना भैया, कुछ तो रिजल्ट प्रस्तुत करें। भैया मैं ये नहीं कह रहा हूँ प्रॉफिट आएगा, ना मैं कह रहा हूँ लॉस आएगा, मैं कह रहा हूँ जिस चीज़ की वजह से जो कुछ नियम है उस नियम के लिए वो तो करना ही है। देखो सर, एक नियम है कि अगर आपने कोई ट्रेन का टिकट बुक करा है, आप तो सही टाइम पर ट्रेन में जाने के लिए तैयार हो और दो दिन पहले ही पता लगे कैंसिल हो गई, तो आपके पैसे पूरे मिलेंगे। और अगर आपने कैंसिल कराया आपके पैसे कटेंगे, और आपने अगर मिस कर दी ट्रेन, कैंसिल नहीं कराया, कुछ भी नहीं मिलने। तो क्या हो रहा है, ये नियम के तहत हो रहा है। यहाँ पर NSE की चीज़ बहुत पॉजिटिव चीज़ के साथ आई, तभी तो BCG के अंदर से आवाज़ आई है। भैया BCG ग्रुप बोल रहा है कि 11 जून तक के वो रिजल्ट प्रस्तुत करने की चीज़ों के साथ आएंगे। क्या लग रहा है इससे?
डर गया ना BCG? देखो सर, BCG में काफ़ी लोग, काफ़ी यूट्यूबर आपको फंसा कर गए हैं। मैं अभी भी आपको बता रहा हूँ, मैं तब बता रहा हूँ जब शेयर काफ़ी ऊपर था, और मैंने तब भी कहा था आपको, और उसके बाद कुछ यूट्यूबर ने अपने चेहरे दिखाने बंद कर दिए हैं। इसलिए कभी भी किसी के टारगेट में मत उलझना, और जिसको व्यू ही नहीं पता हो, जिसको रणनीतियाँ ना पता हो, उसकी वीडियो देखकर आप टारगेट में उलझ रहे हो। किसी को नहीं पता कि शेयर दो रुपये भागेगा, चार रुपये भागेगा, पर रणनीतियाँ पता होती हैं। उस वजूद को समझाया। आज आपको BCG कैसा लग रहा है? अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भैया रिजल्ट प्रस्तुत कर देंगे, ये तो कंपनी ने कहा है, लेकिन जब तक ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे तब तक के BCG सही भी नहीं होगा, ये भी आप समझ लेना। पर पॉजिटिव संकेत दे दिए हैं कंपनी ने, तो इस भी बात को भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा। तो सर इलेक्शन जीतने के बाद मुझे लग रहा है कोई सा भी जीते, कोई भी जीते, तो रिन्यूएबल एनर्जी में काम ज़्यादा होने वाला है। और एक इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया आपका, और एक आपका रेलवे में, इस तरह के जो अच्छी अच्छी चीज़ें हैं उसमें काम ज़्यादा होगा। पर रिन्यूएबल एनर्जी एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए जी सेवन में भी बातें होंगी नवकरणीय ऊर्जा के लिए, भैया कोयला कम कर दो, ईंधन कम कर दो, तो वो ज़्यादा उछल उछल रहा है। बाकी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर ये सारी चीज़ें ये तो अपने देश की है, पर जब नवकरणीय ऊर्जा की बात आती है तो पूरे वर्ल्ड के लिए आती है, क्योंकि ये प्रदूषण की चीज़ों के साथ भी देखा जाता है इसको, तो इस पर ज़्यादा वर्क होगा। और आपको देखने को भी मिला होगा, एनटीपीसी अपनी नई कंपनी ntpc green energy की निर्माण के लिए कर रही है। बीते दिनों Ongc ने भी कहा था वो अपनी ONGC ग्रीन इस तरीके की एक कंपनी बनाएगा। उससे पहले कोल इंडिया वो कह रहा आगे जाकर हम एनर्जी के ऊपर बदल जाएंगे नवकरणीय ऊर्जा। तो बड़ी बड़ी कंपनियां अपनी स्थितियों को नवकरणीय ऊर्जा की तरफ बदल रही है, चाहे वो बड़े बड़े नाम हो जिसके अंदर टाटा, अंबानी, अडानी, ये बड़े बड़े लोग भी नवकरणीय ऊर्जा की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ से आपको क्या दिख रहा है, आगे जाकर नवकरणीय ऊर्जा वाली कंपनी बेस्ट होने वाली है, और उसके अंदर सबसे अच्छी कंपनी मुझे लग रही है ONGC और एनटीपीसी, क्योंकि एनटीपीसी का एक कंपनी का आईपीओ भी आने वाला है और जो रिन्यूएबल एनर्जी पर वर्क करती है। ONGC अपने, तो सबसे पहले समझो सर, भारत की सबसे बड़ी कंपनी है कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस में कौन? ONGC। और ONGC अपने स्वच्छ ऊर्जा के पोर्टफोलियो को बढ़ाना चाहता है और वो खुद अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास भी कर रहा है, पर वो सहारा ले, ले रहा है एनटीपीसी की सहायक कंपनी जो है ntpc green energy. और मुझे लगता है कि जब ntpc green energy का आईपीओ आएगा ना भैया, धमाका धमाकेदार होगा वो, उसमें हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं क्योंकि वो रिन्यूएबल एनर्जी के लिए वर्क हो रहा है। तो यहाँ पर दोनों कंसोर्टियम के माध्यम से, ज्वाइंट वेंचर के माध्यम से एक कंपनी जो है अयाना रिन्यूएबल पावर, एक हरित ऊर्जा की कंपनी है, उसका 100% अधिग्रहण करने के लिए इन्होंने दोनों ने ज्वाइंट वेंचर के तहत बोलियां लगाने की चीज़ें करी हैं। पर इससे पहले भी कई कंपनियों ने इस कंपनी के लिए, आयाना के लिए बोली लगाई है। तो आयाना रिन्यूएबल एनर्जी जो है पूर्णतया हरित ऊर्जा पे कंपनी है, और जब दोनों कंपनियां ONGC, NTPC इस तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी पे उतरेगी तो उनके लिए ये इस कंपनी को अपने पास लाना एक अपने आप में अच्छी चीज़ है। आयाना के पास करीब पाँच गीगावाट नवकरणीय ऊर्जा की क्षमता है, पाँच गीगावाट, जिसके अंदर निर्माणाधीन भी है। अगले अगले दो साल में इसको ये दस की चीज़ों के साथ भी इन्होंने बता रखा है। और ऐसी कंपनी का अगर हाथ ntpc green energy और ONGC में लग जाए तो आप समझो कि आने वाले चीज़ें ONGC और एनटीपीसी के लिए क्या है। यहाँ से कोई टारगेट नहीं पता लग रहा है आपको, वजूद पता लग रहे हैं। जब कुछ चीज़ें कुछ मैदान को पार कर लेती है, वो मैदान तो उसके कब्जे में आ जाता है, तो उस हिसाब से उसकी शेयर प्राइस है। फिर वो दूसरे मैदान की तरफ जाती है, फिर वो उसमें धीरे धीरे कब्जा करती है, तो क्या होगा, वो प्राइस तो उसको है, फिर दूसरा प्राइस उसमें जुड़ता जाएगा। भैया आप मुझे समझ नहीं रहे हैं कुछ लोग, और जिस दिन मुझे लोगों ने समझना शुरू कर दिया, समझ तो काफ़ी लोग रहे हैं, पर वो जो उल, उल्टे कमेंट तो वैसे अब आते नहीं मेरे वीडियो में, तो लगता है सारे ही समझ गए। तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही माइंड वाली है, और मैं इतनी गर्मी में आपके लिए ऐसी वीडियो बना रहा हूँ। भैया समझो, मैं चाहता हूँ सब एक जैसे हों, समान हों और अच्छी चीज़ों के साथ शेयर को देखें। तो यहाँ पर एक ONGC, NTPC की चीज़ें मैंने आपको बता दी, ये कंपनी का अधिग्रहण करने के लिए बोली लगाएंगे। Titagarh को मैं फिर से बधाई देना चाहता हूँ, KEC के लिए भी मैं एक बहुत अच्छे बोल पहले भी बोल चुका हूँ, तो उन चीज़ों को भी आपको समझो कहाँ पर हैं दोनों शेयर। रतन पावर मैंने आपको रणनीतियाँ बता दी, संजीव भसीन जी और क्वार्टर फोर के लिए बता दी है। हिंदुस्तान मोटर्स की स्थितियाँ आगे अच्छी हो सकती है, पर उसके लिए उसे सेल्स करनी पड़ेगी। दूसरा Vodafone Idea का रिजल्ट अभी रात को या कभी भी आ जाए तो उसके ऊपर फिर से एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर वो जो टारगेट तेईस के है ना, वो नहीं है। इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी है जो एमडी ने कहा है, एयरटेल ने, कि तीन खिलाड़ी अच्छी सेवा भारत के लोगों के लिए दूरसंचार के क्षेत्र में करेंगे। ये बहुत वैल्यूबल चीज़ है भैया, इसको समझो। BCG के लिए NSE ने जो कदम उठाए थे वैल्यूबल कदम है, क्योंकि उसकी वजह से आवाज़ तो अंदर से आई कि भैया ग्यारह जून को हम कॉन्फिडेंस के साथ रिजल्ट प्रस्तुत करने में काम कर रहे हैं। तो सर सच्ची वीडियो देखिए, अच्छी वीडियो देखिए, समझ समझ कर देखिए, किसी की भी बातों में आपको आना नहीं है, चाहे मैं क्यों ना हूँ, वजूद पकड़िए, व्यू पकड़िए, और जो व्यक्ति व्यू पकड़ के काम चलेगा कभी भी वो नहीं फंस सकता। तो मेरे चैनल पर खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है। मेरी वीडियो को जो नहीं समझता कृपया एक बार वो समझने वाले व्यक्ति को सम-, दिखाए और उससे वो समझे। पर बहुत क्वालिटी वाली वीडियो बनाता हूँ, इसको आपको समझ के चलना पड़ेगा। तो खरीदना किसी को नहीं है, समझना है। तो चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।